आप सभी आदरणीयों को हृदय की गहराइयों से, हृदय हृदय के अंतःतल से आप सभी को नमस्कार है और आप सभी के पितरों को भी नमस्कार है, प्रणाम है। पितृपक्ष में पितरों के निमित्त जो है कार्य किए जाते हैं। अगर कहीं पूजा पाठ में जा रहे हैं, पितृपक्ष में जहाँ पे तर्पण हो रहा है वहां जा रहे हैं, तो ध्यान रहे किसी भी शुभ कार्य में या इस प्रकार के तर्पण के कार्य में कहीं भी आप जा रहे हैं तो वहां पे जूते चप्पल बिल्कुल पहन कर न जाएं। जानिए इस वीडियो के माध्यम से कि शायद आप जानते भी होंगे कि जूते चप्पल कहाँ पहन कर जाना है। अगर नहीं जानते हैं तो जान लीजिए कि किस जगह जूता चप्पल पहन कर जाना चाहिए और कहाँ नहीं जाना चाहिए। आपको बता दें कि अगर आप ऐसा करते हैं तो पहन के जाते हैं तो हो जाएंगे आप गरीब, हो जाएंगे आप दरिद्र और नकारात्मक शक्तियां जो है आपके ऊपर हावी होने लगेंगी। एक बुरी आत्मा का प्रवेश घर में हो गया। वाक्या यह था कि इस परिवार का, मतलब एक परिवार का एक सदस्य किसी की अंत्येष्टि में शामिल हुआ और श्मशान से घर आया। जो जूते उसने श्मशान में पहने थे वहीं पहनकर बेडरूम में चला गया। नकारात्मक ऊर्जा उसके बेडरूम तक पहुंच गई और उसकी इस गलती पर पूरे परिवार को उसने कष्ट में डाल दिया। बाद में अध्ययन किया गया तो कई बातें सामने आई। मैंने महसूस किया कि कई सारी बातें सामने आई हैं। भारतीय शास्त्रों में कुछ ऐसे स्थानों के बारे में बताया गया है, मैंने महसूस किया है कि जहां जूते चप्पल पहनकर जाना निषिद्ध है, यदि उन स्थानों पर नंगे पांव न जाया जाए तो उस जगह का निरादर होता है और वह वहां के जो मालिक हैं वो रुष्ट हो जाते हैं। साथ ही व्यक्ति अनजाने में पाप का भागी भी बन जाता है। घर में भी कुछ ऐसे स्थान हैं वहां अगर जूते चप्पल उतार कर न जाया जाए तो गरीबी उस घर से कभी बाहर नहीं जाती। भारतीय वास्तुशास्त्र हो या चाइनीज वास्तुशास्त्र हो एवं रिमेडियल वास्तु के सिद्धांतों में यह बात स्पष्ट तौर पर बताई गई है, समझाई गई है, लिखी गई है कि घर में चप्पल जूते पहनकर बिल्कुल नहीं जाना चाहिए। आप बाहर पहनने वाली चप्पल घर के बाहर ही रखें और घर के अंदर पहनने वाली घर के अंदर ही रखें। बाथरूम की चप्पल अलग होनी चाहिए और घर में पहनकर घूमने वाली चप्पल भी अलग होनी चाहिए। कई बार यह देखा जाता है कि व्यक्ति टॉयलेट में जाता है, जो चप्पल लेकर जाता है वहीं पहनकर घर के पूजा स्थल और किचन तक पहुंच जाता है। यह भी नकारात्मक ऊर्जा का कारण बनता है, क्योंकि वास्तु में टॉयलेट को नकारात्मक ऊर्जा का स्रोत माना गया है। बाहर से आप सब लाइव हैं, बहुत अच्छा लग रहा है। बाहर से आप घर लौट लौटते हैं तो जूते चप्पल अपने घर के बाहर ही उतारें, नहीं तो नकारात्मक ऊर्जा उनमें चिपक कर घर के किसी हिस्से में पहुंच जाती है और वहीं रह जाती है और आपके जीवन को तबाह बर्बाद कर देती है। जूते चप्पल रखने का स्थान घर के बाहर ही मनाएं। तिजोरी अथवा अपने धन रखने के स्थान पर जूते उतार कर जाना चाहिए, क्योंकि धन को देवी लक्ष्मी के समान माना गया है और उनके पास जूते पहनकर जाते हैं या चप्पल पहनकर जाते हैं तो इसका शाब्दिक अर्थ ये हुआ कि उनका अनादर करना। जहां लक्ष्मी का अनादर होगा वो उस स्थान को निश्चित रूप से त्याग देंगी और फिर दोबारा नहीं आएंगी। पवित्र नदी को देवी स्वरूप माना गया है, उसमें जूते चप्पल अथवा चमड़े से बनी चीजें पहनकर जाने से पाप लगता है। किचन में नंगे पैर ही प्रवेश करें। स्मरण रहे कि किचन व्यवस्थित, शुद्ध और साफ सुथरा होना चाहिए। ऐसे किचन में देवी देवता अपना स्थायी वास बना लेते हैं, जिससे घर में कभी भी धन और सुख समृद्धि की कमी नहीं रहती। स्टोर रूम यानी भंडार घर में देवी अन्नपूर्णा का वास माना गया है। कहा भी गया है कि अन्नपूर्णे सदा पूर्णे, अन्नपूर्ण है तो सब पूर्ण है। उसका रख रखाव भी रसोई की भांति ही करना चाहिए, अन्यथा घर में कभी अन्न की बरकत नहीं होती। श्मशान में जब किसी को अंतिम विदाई देनी हो तो वहां भी जूते पहनकर नहीं जाना चाहिए। अस्पताल में किसी संबंधी का हाल पूछने जाए तो उसके कमरे में भी जूते चप्पल पहनकर नहीं जाना चाहिए। घर में देवी देवताओं का स्थान होता है, वहां दैवीय शक्तियां निवास करती हैं। ऐसे में जूते चप्पल पहनकर घर में घूमते हैं तो उनका भी अपमान होता है। उम्मीद है आप सबको इस प्रकार का इंफॉर्मेटिव, क्योंकि हम लोग वही बात करते हैं जो समसामयिक हो, हम लोग भी उससे यूज टू हैं, आप भी यूज टू हैं। तो कौन सी ऐसी आदतें हैं, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिससे हम लोग दूरी बना के रखें और लाभ मिले।
अगर आप सबको किसी भी प्रकार की किसी विषय बिंदु पे जानकारी चाहिए तो कमेंट्स में आए। आपका सकारात्मक कमेंट्स मुझे आत्मबल देगा और काम करने की शक्ति भी देगा। उम्मीद है कि आप सब स्वस्थ होंगे, अपने पितरों के प्रति, अपने पितर के प्रति अपनी भावनात्मक जो शास्त्रीय विधान है उसको प्रकट कर रहे होंगे। और जिनके पिता जीवित हैं उनके लिए सारा ब्रह्मांड जीवित है, तो पिता की सेवा करें इस दरमियान और उनका आशीर्वाद खूब लें। तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त, मिलते हैं फिर ऐसे ही लाइव के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।